नमस्कार दोस्तों, अगर आप union bank में पैसा fixed deposit करना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि आप कितने कितने पैसे डिपॉजिट करने पर कितना कितना ब्याज पा सकते हो। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप union bank में पैसा fixed deposit करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट वो मिनिमम तीन परसेंट रहने वाला है और मैक्सिमम 5.40 परसेंट रहने वाला है। दोस्तों इस बैंक में आप कम से कम एक हज़ार पैसा fixed deposit कर सकते हैं और मैक्सिमम आप एक करोड़ तक fixed deposit कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको जो एफडी है वो बारह महीने के लिए लॉक करवानी पड़ेगी। मतलब अगर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा चाहिए तो कम से कम बारह महीने तक आपको एफडी करवानी पड़ेगी। अगर बारह महीने से पहले आप एफडी तोड़वाते हैं तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कम मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप किसी भी सीनियर सिटीजन के नाम से एफडी करवाते हैं तो यहाँ पे आपको 0.5 परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा। मतलब जैसे जनरल वाले, नॉर्मली जनरल वाले एफडी करवाते हैं अपने नाम से, जिनकी एज साठ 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 साल से कम होती है तो उनको जो ब्याज है वो थोड़ा कम मिलता है। लेकिन जिनकी एज साठ साल से ऊपर होती है, जो सीनियर सिटीजन जो सीनियर सिटीजन की कैटेगरी में आते हैं, उनको रेट ऑफ इंटरेस्ट उनसे थोड़ा ज़्यादा मिलता है। चलिए दोस्तों अब आपको मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में पूरा समझा देता हूँ। दोस्तों अगर आप union bank me fd करवाते हैं, अगर आप सात दिन से लेकर पैंतालीस दिन की एफडी करवाते हैं और आप जनरल कैटेगरी से हैं, आपकी एज साठ साल से कम है, तो यहाँ पे आपको तीन परसेंट का ब्याज मिलेगा। और अगर आप सीनियर सिटीजन की कैटेगरी में आते हैं, अगर आपकी एज साठ साल से ऊपर है तो दोस्तों आपको साढ़े तीन परसेंट का ब्याज मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर छियालीस दिन से लेकर नब्बे दिन की एफडी आप करवाते हैं तो जनरल वालों को 3.75 परसेंट का ब्याज मिलेगा और सीनियर वालों को 4.25 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप 91 डेज से लेकर 120 डेज तक की एफडी करवाते हैं तो जनरल वालों को 4.25 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा और सीनियर वालों को 4.75 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप 121 दिन से लेकर 180 दिन की एफडी करवाते हैं तो दोस्तों जनरल वालों को 4.30 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा और सीनियर वालों को 4.80 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप एक सौ इक्यासी दिन से लेकर एक साल की एफडी करवाते हैं तो दोस्तों जनरल वालों को साढ़े चार परसेंट का ब्याज मिलेगा और सीनियर वालों को पाँच परसेंट का ब्याज मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप एक साल की एफडी करवाते हैं तो दोस्तों आपको 5.25 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा जनरल वालों को और सीनियर वालों को मिलेगा 5.75 परसेंट के हिसाब से ब्याज। इसके अलावा दोस्तों अगर आप एक साल एक दिन और मैक्सिमम दो साल के लिए करवाते हैं, आप कम से कम एक साल एक दिन के लिए करवाते हैं और मैक्सिमम दो साल के लिए करवाते हैं, तो जनरल वालों को 5.35 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा और सीनियर वालों को 5.80 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप दो साल एक दिन कम से कम करवाते हैं और तीन साल की एफडी करवाते हैं तो दोस्तों जनरल वालों को साढ़े पाँच परसेंट का ब्याज मिलेगा और सीनियर वालों को छः परसेंट का ब्याज मिलेगा।
इसके अलावा दोस्तों अगर आप तीन साल एक दिन के लिए कम से कम करवाते हैं और पाँच साल मैक्सिमम के लिए एफडी करवाते हैं तो दोस्तों जनरल वालों को 5.55 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा और सीनियर वालों को 6.05 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप पाँच साल एक दिन से लेकर दस दिन की एफडी करवाते हैं तो दोस्तों आपको 5.60 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो, और सीनियर वालों को मिलेगा 6.10 परसेंट के हिसाब से ब्याज। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अब आपको मैंने जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में बता दिया है कि union bank में अगर आप पैसा fixed deposit करते हैं तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको कितना कितना मिलने वाला है, कितने कितने दिनों में, साल में, महीनों में कितना कितना मिलने वाला है, वो सब कुछ आपको मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। दोस्तों अब आप इस कैलकुलेटर को देखिए, इस कैलकुलेटर के माध्यम से भी मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि आप कितना कितना पैसा डिपॉजिट करोगे तो उस पर आपको कितना कितना ब्याज मिलेगा। देखिए दोस्तों अगर आप मान के चलिए union bank में आपने एक लाख रुपए की एफडी करवा दी अगले बारह महीने के लिए, तो दोस्तों यहाँ पे आपको इंटरेस्ट मिलेगा पाँच हज़ार दो सौ पचास, ठीक है, पाँच हज़ार दो सौ पचास। अगर यही एफडी आप किसी सीनियर के नाम से करवाते हैं तब आपको मिलेगा पाँच हज़ार सात सौ पचास। ठीक है दोस्तों, अब मान के चलिए आपने दस लाख की एफडी करवा दी एक साल के लिए, तब आपको मिलेंगे बावन हज़ार पाँच सौ, साढ़े बावन हज़ार रुपये आपको ब्याज ही ब्याज मिलेगा अगर किसी जनरल के नाम से करवाते हैं। और अगर सीनियर के नाम से करवाते हैं तब आपको साढ़े सत्तावन हज़ार मिलेंगे, सत्तावन हज़ार पाँच सौ। देख लो इतना ज़्यादा प्रॉफिट है, इतना ज़्यादा फ़र्क होता है एक सीनियर में और जूनियर में। इसके अलावा दोस्तों अगर आप एक करोड़ की एफडी करवाते हैं, अगर आपके पास एक करोड़ रुपया है और आप उसको एज ए fd deposit करवाते हैं union bank में, तो अगले बारह महीने के अंदर अंदर आपको जो ब्याज मिलेगा एफडी तोड़वाने के बाद वो मिलेगा पाँच लाख पच्चीस हज़ार और सीनियर वालों को मिलेगा पाँच लाख पिछहत्तर हज़ार, यानी कि सीधा सीधा आपको पचास हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है अगर आप किसी सीनियर के नाम से fixed deposit करवाते हैं तो। अब आपके घर में कोई भी सीनियर होगा, पापा मम्मी दादा दादी कोई भी होगा, उनके नाम से आप एफडी करवा सकते हो। दोस्तों जब आप एफडी करवाते हैं तो उसके बाद आपको एफडी तोड़वानी भी पड़ती है, तभी आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है, मेरा मतलब है तभी आपको उसका ब्याज मिलता है। फिर बाद में आप दोबारा री एफडी करवा दो, दोबारा री एफडी करवानी पड़ती है, ये प्रोसेस बार बार चलता है अगर बार बार आपको ब्याज चाहिए तो। इसके अलावा दोस्तों अब मान के चलिए आप एक साल में एफडी ना तोड़वा कर छः महीने में तोड़वाना चाहते हो, तीन महीने में तोड़वाना चाहते हो या एक महीने में तोड़वाना चाहते हो, ठीक है, आप चाहते हो कि आपको जल्दी से जल्दी ब्याज मिल जाए, आप ज़्यादा टाइम के लिए रखना नहीं चाहते, तो दोस्तों अगर आप छः महीने में एफडी तोड़वाते हो तब भी आपको 5.25 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिल रहा है, एक साल में भी इतना ही मिल रहा है 5.25 परसेंट के हिसाब से, तीन महीने के अंदर भी आपको 5.25 परसेंट के हिसाब से ब्याज मिल रहा है और मंथली भी इतना ही मिल रहा है 5.25 परसेंट के हिसाब से।
तो दोस्तों अगर आप एक महीने के बाद एफडी तोड़वाते हैं तो एक करोड़ के, एक करोड़ की डिपॉजिट पे आपको तिरतालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये का ब्याज मिलेगा अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो। अगर आप किसी सीनियर के नाम से करवाते हैं तब आपको सैंतालीस हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये का ब्याज मिलेगा। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों अगर आप मान के चलिए आप एफडी 24 महीने में करवाते हैं, जैसे 12 महीने में एक करोड़ की डिपॉजिट पे एक साल में आपको पाँच लाख पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है। अगर आप यही एफडी 24 महीने तक करवाते हैं, मतलब 24 महीने के बाद तोड़वाते हैं, तब भी आपको पाँच लाख पच्चीस हज़ार का ही प्रॉफिट होगा। अगर आप छत्तीस महीने में करवाते हैं, छत्तीस महीने बाद एफडी तोड़वाते हैं, तब आपको पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा प्रॉफिट होगा, पाँच लाख तीस हज़ार। और अगर आप अड़तालीस महीने की करवाते हैं तब भी आपको इतना ही प्रॉफिट होगा। साठ महीने की करवाते हैं, मतलब कि पाँच साल की करवाते हैं, तब आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगा, पाँच लाख चालीस हज़ार। ये जनरल वालों को बता रहा हूँ, और सीनियर वालों के नाम से करवाते हैं तब आपको होगा पाँच लाख नब्बे हज़ार। ठीक है, अब पाँच साल के बाद आप किसी सीनियर के नाम से करवाते हैं तो पाँच साल के बाद आपको इतना प्रॉफिट हो रहा है, पाँच लाख नब्बे हज़ार का ब्याज आपको मिल रहा है। अगर आप यही एफडी सिर्फ एक साल तक करवाते हैं तब आपको पाँच लाख पचहत्तर हज़ार मिल रहे हैं, यानी सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये का फ़र्क है। तो पंद्रह हज़ार रुपये के लिए आप चार साल एक्स्ट्रा थोड़ी और वेट करोगे। तो इसीलिए आप या तो एक साल की एफडी तोड़वाएं, एक साल में एफडी तोड़वाएं, या फिर आप हर महीने तोड़वा सकते हैं, तीन महीने में भी तोड़वा सकते हैं, छः महीने में भी तोड़वा सकते हैं, साल भर में तोड़वाएं। ठीक है दोस्तों, तो इस हिसाब से आपको जो है प्रॉफिट होगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी समझ में आई हो और अच्छी लगी हो ये वीडियो, तो इसको लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। कमेंट करके जो भी पूछना है मुझसे पूछ सकते हो, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। ऐसी बहुत सारी वीडियोस मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी, तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।